Hello everyone, I am Ridhiron, you watching Sky Is The Limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे ugc से क्या नया बोला गया है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं टाइटल में ugc pitches SWAYAM government's online courses portal to colleges, so classes can start in July. तो आप लोगों का क्या जुलाई में क्लासेस स्टार्ट होगा, क्या होगा इन डिटेल्स में आपको पढ़ के सुनाऊंगा। तो ये जो आप देख सकते हैं मेरे सामने पेज ओपन है, तो ये मैंने लिया है द प्रिंट से। तो अगर आपको वहाँ पे जाके खुद से एक बार पढ़ना है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, आपको लिंक मिल जाएगा। तो वीडियो देख लेने के बाद एक बार आप वहाँ पे जाके भी इसको पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको यूनिवर्सिटी रिलेटेड कोई भी अपडेट मिलते रहते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या बोला गया है। New Delhi, the University Grant Commission UGC is pushing colleges and universities to use SWAYAM, the government's online study portal, so that they can begin their academic sessions earlier than decided. मतलब पहले जब आप लोगों को बोला गया था कि आप लोगों का जो नया सेशन चालू होगा वो अगस्त में चालू होगा, वो अगस्त में चालू होगा क्यों बोला गया था? क्योंकि वो ऑफलाइन, आप बोल सकते हैं कोई भी ऑनलाइन का चीज़ नहीं सोचा गया था। जो भी सोचा गया था वो ऑफलाइन सोचा गया था, मतलब जैसे आप कॉलेजेस में जाके यूनिवर्सिटीज़ में जाके क्लास करते हैं। पर आप लोगों को यहाँ पे ये क्लियर हो रहा है कि आप बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट का जो ऐप है स्वयं ऐप, जो कि आप बोल सकते हैं हम लोगों का ऑनलाइन स्टडी पोर्टल है, वहाँ पे जाके आप लोगों का एकेडमिक सेशन चालू करने के लिए कॉलेजेस को बोला जा रहा है। ताकि इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न यही है कि आप लोगों का जो कॉलेज स्टार्ट होने वाला था अगस्त से, वो स्टार्ट हो पाए और भी पहले। तो जो कि आपका मोटिव है, मैंने आपको पहले ही बताया कि यहाँ पे हेडिंग में क्या लिखा है, देख सकते हैं यहाँ पे बोला गया है classes can start in July, मतलब जुलाई में भी आपका क्लासेस स्टार्ट हो सकता है। यहाँ पे देखिए और भी क्या बोला गया, हम लोग इन डिटेल जान लेते हैं। SWAYAM is the government's online massive open online courses MOOCs platform that has a wide range of study material, जो कि हमको पता है। The commission has now asked colleges to start online classes from July, even though the actual academic session is slated to begin in August for second year and third year students and from September for first year students. मतलब आपको ये भी पता चल गया। तो आपको ये पता चल गया कि आप लोगों का क्लासेस जो बोला जा रहा है कि जुलाई में स्टार्ट हो सकता है, वो सेकेंड ईयर हो थर्ड ईयर हो, किसी भी स्टूडेंट के लिए बोल रहा हूँ, तो वो थर्ड ईयर हो या सेकेंड ईयर हो, सभी का क्लासेस आपका जुलाई में भी स्टार्ट हो सकता है। और अगर क्लासेस जुलाई में स्टार्ट हो तो आप सोचिएगा मत कि आप लोगों को कॉलेज जाना पड़ेगा, आप लोगों को घर बैठे ही हो सकता है कि आपको पढ़ना पड़े और आपको पढ़ना पड़ सकता है स्वयं ऐप से। तो ये स्वयं ऐप अभी तक आप लोगों ने अगर इंस्टॉल नहीं किया है तो प्ले स्टोर में जाके इजीली ये स्वयं ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि आपको फ्यूचर में बहुत ही काम आने वाला है ये स्वयं ऐप। अब चलिए यहाँ पे और भी क्या बोला गया है हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे देखिए और भी बोला गया है, in a letter written to vice chancellors of all universities on 19 May, UGC secretary, uh, Rajneesh Jain said, in the prevailing COVID-19 scenario, universities and colleges are encouraged to make the optimum use of SWAYAM online platform for the benefit of the students. मतलब क्लियरली बोल दिया जा रहा है ये सिचुएशन को हैंडल करने के लिए, कॉलेजेस को एनकरेज करने के लिए स्टूडेंट्स को कि वो स्वयं ऐप का यूज़ करें ताकि उनका पढ़ाई में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये हम लोगों को क्लियर एक मैसेज आ रहा है कि आप लोगों का नया सेशन अगस्त में चालू हो ना हो के वो हो सकता है आप लोगों का जुलाई में ही चालू हो जाए। एक महीना या दो महीना ऐसा हो सकता है कि आप लोगों का आपका एकेडमिक ईयर घर बैठे ऑनलाइन करना पड़े। यहाँ पे देखिए और भी बोला गया है, the letter added that the courses can be offered from July and also attaches a detailed timetable with the details of the courses. And when they start on SWAYAM, the schedule has specific courses meant for specific institutes. The letter, however, only talks about non-engineering courses. मतलब यहाँ पे लास्ट वाला जो पार्ट है वो नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए बोला गया था, वहाँ पे जो स्पेसिफिक कोर्सेज बोला गया था, मतलब 82 थे यूजी स्टूडेंट्स के लिए एंड 42 था पीजी स्टूडेंट्स के लिए। तो वो अलग बात है, पर हम लोगों को ये कंफ्यूजन दूर हो रहा है कि जो second year and third year students हैं जो सोच रहे हैं कि उनका नया सेशन कब चालू होगा, उनको जो पता था कि उनका नया सेशन अगस्त में चालू होगा, तो वो अगस्त में चालू ना हो के आपका जुलाई में ही चालू हो सकता है। और ये हो सकता है आपको 2-3 महीना या फिर 2 महीना आपको घर बैठे स्वयं ऐप से पढ़ना पड़े और फिर आपका एकेडमिक सेशन जब चालू होगा आपको कॉलेज जाके पढ़ना पड़ सकता है। तो हो सकता है आपको, आप बोल सकते हैं इस बार का जो सेमेस्टर आने वाला है आधा आपको ऑनलाइन में पढ़ाया जाए या आधा आपको ऑफलाइन में पढ़ाया जाए। अब क्या होगा हमको ugc का फाइनल नोटिस आने के बाद ही पता चलेगा, तो तब तक हम लोगों को वेट करना पड़ेगा। और जो जो स्टूडेंट्स आप बोल सकते हैं makaut का हो, calcutta university का हो, बर्डवान यूनिवर्सिटी का हो, वेट कर रहे हैं कि क्या होगा क्या होगा, तो उनके लिए मैं बोलना चाहूँगा थोड़ा और वेट कर लीजिए, आप लोगों को कुछ दिन के अंदर नोटिस मिल जाएगा। हाँ पता है थोड़ा लेट हो रहा है क्योंकि वो लोग भी बहुत सोच रहे हैं, ugc का और भी नोटिस का वेट कर रहे हैं, तो देखा जाएगा हम लोगों को क्या होगा। हम लोग अभी टेंशन मत लेंगे क्योंकि ugc से ये क्लियर कर दिया है कि पहले आप लोगों का हेल्थ के बारे में सोचा जाएगा, तो वो मत सोचिए कि आप लोगों के हेल्थ के बारे में ना सोच के कुछ डिसीजन लिया जाएगा। अभी तक आप लोगों के हेल्थ के बारे में ना सोच के कुछ भी डिसीजन नहीं लिया गया है, तो आप लोग थोड़ा आप बोल सकते हैं रिलैक्स कीजिए, जो भी होगा आप लोगों के लिए अच्छे के लिए ही होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो कर देना लाइक, शेयर मस्ट करना, और अगर इस चैनल बना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस चैनल में आपको कोई भी यूनिवर्सिटी रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।